नमस्कार, राज्य शिक्षा शोध एवं प्रशिक्षण परिषद Patna Bihar में आपका स्वागत है। बच्चों, आज हम कक्षा एक में चलेंगे और कक्षा एक में चल के हम बहुत सारी बातें करेंगे। तो सबसे पहले मैं क्या करूँगी पता है? मैं आपको आपके दो मित्रों से मिलाऊंगी। यहाँ देखो, ये दो मित्र कौन से हैं? ये है चिकी, ये चिकी है और ये चिकी का छोटा भाई चीकू, जो बहुत शैतान है और बहुत शैतानी करता रहता है। चिकी हमेशा इसको समझाते रहती है, चीकू तुम बदमाशी मत करो, तुम इधर उधर मत जाओ, लेकिन चीकू कुछ नहीं समझता। अब देखते हैं चीकू चिकी को कैसे कैसे परेशान करता है। ये देखिए, चीकू गया और यहाँ एक टंकी थी, अब ये टंकी के अंदर घुस गया। चिकी परेशान हो रही है। चिकी बोल रही है, चीकू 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 बाहर निकलो, बाहर निकलो। नहीं मैं नहीं निकलूंगा, नहीं मैं नहीं निकलूंगा। चीकू बाहर निकलो, चलो मेरे पास आओ। ठीक है। अब देखिए चीकू आ गया बाहर और फिर दोनों भाई बहन खेलने लगे। दोनों भाई बहन खेल रहे थे, ऐसे ही फिर चीकू को शैतानी आ गई याद। अब फिर ये दौड़ते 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 टंकी के ऊपर चढ़ गया। कहाँ चढ़ा चीकू? चीकू चढ़ा ऊपर। दीदी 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 देखो मैं कहाँ हूँ। ओहो चीकू नीचे आओ, नीचे आओ चीकू। चिकी कह रही है चीकू नीचे आओ। चिकी कहाँ है? चिकी देखो नीचे बैठी हुई है, लेकिन चीकू कहाँ है? चीकू ऊपर है। फिर चीकू धीरे धीरे कूदा और कूद के फिर अपनी दीदी के पास आ गया। तो देखा बच्चों, चीकू हमेशा शैतानी करता रहता है, कभी ऊपर जाता है कभी अंदर घुस जाता है। तो हमें पता चलता है ना ये क्या है, इसके अगर हम कहीं अंदर घुस जाएंगे, ये हुआ अंदर, बाहर। ये ग्लास कहाँ जा रहा है? अंदर फिर बाहर। इस ग्लास से हम इस मग से पानी ले सकते हैं और फिर हम इसको बाहर डाल सकते हैं। ऐसे ही अगर हम इस मग को, मग के ऊपर हमने इस ग्लास को डाला, ये ऊपर चला गया ग्लास, फिर अब नीचे चला आया ग्लास, फिर ये ऊपर गया, फिर ये नीचे आया। ऐसी बहुत सी गतिविधियाँ आपकी पुस्तक में दी हुई हैं और बहुत सारी वर्कशीट्स हैं। चलिए हम एक एक करके पाठ एक गणित में चलते हैं और देखते हैं कि कितनी तरह की गतिविधियां दी गई हैं। और हमारे बच्चे तो बहुत समझदार हैं, इन्हें तो सारी बातें समझ में आती है। देखे जरा ये खेल खेलते हैं और गतिविधियों को अच्छे से करते हैं कि नहीं। चलो बच्चों, अब हम लोग वर्कशीट्स देखते हैं कि कौन-कौन सी वर्कशीट आपकी पुस्तक में दी हुई हैं। अब हम यहाँ पर वर्कशीट देख रहे हैं। इस वर्कशीट में आप देखिए, बड़े से छोटे क्रम में आपको सजाए हुए पे टिक करना है। सबसे बड़ा कहाँ दिख रहा है? अब आपको ढूंढना है कौन सा सबसे बड़ा है। तो पहले वाला जो आपको दिख रहा है उसमें सबसे बड़ा है, लेकिन उसके बाद सबसे छोटा आ गया। आपको क्या करना है, आपको वैसा ढूंढना है जिसमें बड़े से थोड़ा छोटा, फिर उससे थोड़ा छोटा और फिर सबसे छोटा हुआ। तो यहाँ हम देखेंगे पहला वाला, पहली वाली जो तितली है वो तो सबसे बड़ी है, उसके बाद सबसे छोटी आ गई, इसका मतलब ये वाला सही नहीं है। दूसरे पिक्चर में हम देखेंगे, दूसरे पिक्चर में पहली वाली तितली सबसे बड़ी है, उसके बाद वाली तितली उससे थोड़ी सी छोटी है और उसके बाद वाली उससे भी थोड़ी छोटी है और सबसे अंत में जो चौथी तितली है वो सबसे छोटी है। तो हमें किसमें टिक करना था? जो बड़े से छोटे क्रम में जा रहा हो। तो इसका आंसर कौन सा होगा? बहुत सही कहा आपने, इसका आंसर दूसरा होगा, क्योंकि तीसरे वाले में क्या हो रहा है, सबसे पहले सबसे छोटी तितली आ रही है, उसके बाद उससे बड़ी तितली, फिर उससे बड़ी तितली और फिर सबसे बड़ी तितली, तो वो भी सही नहीं है। इसका सही उत्तर होगा दूसरी वाली रो की तितलियां। चलिए अब अगली, अगला हम पिक्चर देखते हैं। इस पिक्चर में भी हमें क्या करना है, बड़े से छोटे के क्रम में संभालना है। बड़े से छोटे का क्रम मतलब सबसे बड़ा सबसे आगे होगा, फिर उसके बाद उससे थोड़ा छोटा, फिर थोड़ा छोटा और फिर सबसे छोटा। पहला पिक्चर हम देखें, पहले पिक्चर में हम देखेंगे ये तो सबसे छोटा गाजर दे दिया सबसे पहले, ये सही नहीं है। चलिए अगला पिक्चर देखें हम। अगला पिक्चर में सबसे बड़ा गाजर है, फिर सबसे छोटा गाजर, तो ये भी कैसे सही हो सकता है? उहुं, ये भी सही नहीं है। अब ये तीसरा वाला देखें, जरा गौर से देखें क्योंकि दो तो ऑलरेडी गलत हो गए हैं। हम्म, सबसे बड़ा गाजर, फिर उससे छोटा गाजर, फिर उससे छोटा गाजर और फिर सबसे छोटा गाजर। तो बच्चों हमारा उत्तर कौन सा होगा? ये तीसरे रो के जो गाजर सजे हुए हैं वह बड़े से छोटे के क्रम में सजे हुए हैं।
ऐसे ही आपको अपनी सामने अपने खिलौनों को सजाना है और खिलौनों को जब सजाएंगे तो देखेंगे कि बड़े से छोटे क्रम में हम कैसे खिलौनों को सजा सकते हैं। तो आज करेंगे ना आप ये काम, अपने खिलौनों को सजाएंगे। चलिए अब हम लोग अगली वर्कशीट देखते हैं कि अगली वर्कशीट में क्या काम दिया गया है। अगली वर्कशीट भी आप ही की पुस्तक से ली हुई है। इस वर्कशीट में हम देखेंगे सबसे अलग चित्र पर लगाइए। अब बच्चों आप बताओ इसमें सबसे अलग क्या है? सोचो सबसे अलग क्या है। देखो पहले वाले चित्र में आप देख रहे हो सबसे पहले क्या है, चौक है, फिर पेंसिल है, फिर पेन है और सबसे लास्ट में क्या है, डस्टर है। तो सबसे अलग क्या होगा इसमें बताओ? डस्टर। बहुत सही कहा, सबसे अलग इसमें डस्टर है, क्योंकि चौक से भी हम लिखने का कार्य करते हैं, पेंसिल से भी हम लिखने का कार्य करते हैं और पेन से भी हम लिखने का कार्य करते हैं। डस्टर से हम मिटाने का कार्य करते हैं। तो आप लोगों ने बिल्कुल सही उत्तर पे लगाया टिक। अब हम अगले में चले। अगली फोटो में हम देख रहे हैं कि तीन जानवर बने हुए हैं, एक डॉगी है, बिल्ली है, गाय है और चिड़िया है। तो तीन जो पहले हैं ये सब क्या करते हैं, ये तो जमीन पे चलते हैं, चार पांव वाले हैं जो जमीन पर चलते हैं। लेकिन चिड़िया क्या करती है, चिड़िया उड़ती है। तो चिड़िया क्या हुई, चिड़िया सबसे अलग हुई। तो इसमें हम किसे टिक करेंगे, हम चिड़िया को टिक करेंगे। अब अगली फोटो में हम देखें, अगली फोटो में क्या-क्या चीजें हैं। अगली फोटो में दिया हुआ है बैटरी, कैंडल, आइसक्रीम और थर्मस। तो इसमें कौन सी चीज अलग होगी? हाँ, ये तीन चीज जो होती हैं वो गर्म होती हैं। कौन-कौन सी? बैटरी भी गर्म हो जाती है और मोमबत्ती जो होती है वो भी, थर्मस में भी पानी गर्म रहता है। तो इसमें अलग कौन सा होगा? इसमें आइसक्रीम जो कि ठंडी ठंडी होती है वो अलग होगी। इसी तरीके से अब हम सबसे नीचे चलें। अब सबसे नीचे वाली फोटो में हम देख रहे हैं क्या-क्या बना हुआ है। टमाटर है, सेब है और बताओ बैगन है और पत्ता गोभी है। आप लोग सब्जियां खाते हो? अच्छी बात है, सब्जियां भी खानी चाहिए और फल भी खाने चाहिए, क्योंकि सब्जियों और फल में हमें विटामिन्स और मिनरल्स मिलते हैं जो हमारे शरीर के लिए बहुत आवश्यक हैं। अब बच्चों बताओ कि इसमें कौन सा अलग होगा?
बिल्कुल सही कहा, इसमें सेब अलग है, क्योंकि टमाटर, बैगन और पत्ता गोभी ये तीनों क्या है? ये तीनों सब्जियां हैं, लेकिन सेब क्या है? सेब फल है। इसीलिए अब फिर सेब को हम इसमें से अलग करेंगे और खा जाएंगे। तो अब आपको क्या करना है? आपको डेली एक सेब खाना है। चलिए अब हम लोग अगली वर्कशीट, आपकी पाठ्यपुस्तक की अगली वर्कशीट को देखते हैं। इसमें क्या करना है? इसमें भी वही करना है, बड़े से छोटे के क्रम में सजाई गई पंक्ति पर टिक लगाना है। हम लोग अब देखें, पहले तो कई सारी बॉटल्स बनी हुई है। पहले पिक्चर में क्या है? पहले पिक्चर में तीन रो है और तीन रो में बॉटल्स बने हुए हैं। अब उन बॉटल्स को हम ध्यान से देखेंगे। पहले रो के बॉटल को हम ध्यान से देखते हैं, सबसे बड़ा, उसके बाद उससे छोटा, फिर उससे छोटा, फिर उससे छोटा और फिर सबसे छोटा। दूसरे में देखें, ये छोटा है, फिर उसके बाद एक बड़ा, फिर छोटा, फिर बड़ा, फिर बड़ा। तीसरे में देखें, सबसे छोटा, फिर उससे बड़ा, फिर उससे बड़ा, फिर उससे बड़ा, फिर उससे बड़ा। तो दूसरा और तीसरा रो जो है ये तो सही नहीं हो सकता, क्योंकि दूसरे रो में छोटे से बड़ा गया है। सबसे पहले छोटी बॉटल है, उसके बाद धीरे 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 बड़ी बॉटल आई है। दूसरे वाले में छोटा और बड़ा मिक्स है, लेकिन पहली वाली जो पहला वाला जो रो है उसमें सबसे बड़ा सबसे पहले, फिर उससे छोटा, फिर उससे छोटा, तो क्रम में बड़े से छोटा होते जा रहा है। तो हमारा सही उत्तर कौन सा होगा? हमारा सही उत्तर होगा पहला रो। तो हम पहले रो में टिक करेंगे। चलिए अब हम लोग उल्टा काम करेंगे। अब बहुत सारी पत्तियां बनी हुई हैं यहाँ पे, इन पत्तियों को हमें क्या करना है? देखिए लिखा है छोटा से बड़ा के क्रम में सजाई गई पंक्ति पर टिक लगाएं। अभी तक हमने क्या किया था? अभी तक हम बड़े से छोटा कर रहे थे। अब हम क्या करेंगे? अब हम छोटे से बड़ा करेंगे। तो पहली क्रम में देख, पहला देखिए हम लोग पहले रो में क्या है? सबसे छोटी पत्ती, फिर उससे बड़ी पत्ती, फिर उससे बड़ी पत्ती, फिर उससे बड़ी पत्ती और फिर सबसे बड़ी पत्ती। दूसरे वाले में देखिए, बड़ी पत्ती, फिर छोटी पत्ती, फिर थोड़ी बड़ी पत्ती, फिर छोटी पत्ती और उससे थोड़ी सी बड़ी पत्ती। तो ये तो गलत है।
सबसे नीचे देख रहे हैं हम लोग, सबसे बड़ी पत्ती, उससे छोटी पत्ती, फिर उससे छोटी पत्ती, फिर उससे छोटी पत्ती, फिर उससे छोटी पत्ती। यहाँ हमने देखा कि पहले वाले रो में सबसे छोटी पत्ती कहाँ आ रही है? सबसे आगे आ रही है। और हमें करना क्या है? हमें छोटे से बड़े पे जाना है, छोटे से बड़े के क्रम में सजाए वाले को टिक करना है। तो पहले रो में हम देख रहे हैं सबसे छोटी पत्ती, फिर उससे बड़ी पत्ती, फिर उससे बड़ी पत्ती, फिर उससे बड़ी पत्ती और फिर उससे बड़ी पत्ती। तो बच्चों कौन सा सही उत्तर होगा इसमें? बिल्कुल सही, इसमें पहला वाला जो है वो सही उत्तर होगा। तो अब हमें समझ में आ रहा है, बड़े से छोटा जब होगा तो हमें बड़ा लेना है सबसे पहले, फिर उससे छोटा, फिर उससे छोटा, फिर उससे छोटा, फिर उससे छोटा। हमें इस तरीके से क्रम में चीज़ों को सजाना होगा। जब हमें छोटे से बड़ा जाना होगा तो पहले सबसे हम छोटा लेंगे, फिर उससे बड़ा, फिर उससे बड़ा, फिर उससे बड़ा और फिर सबसे बड़ा। तो हम इस तरीके से सजाते आएंगे। अब हम अपनी पाठ्यपुस्तक की आगे वाली वर्कशीट को देखें। आप भी अपनी पाठ्यपुस्तक साथ के साथ खोले रहो और साथ के साथ काम करते चलो। आप लोगों ने अपनी पाठ्यपुस्तक खोली है ना? चलो अपनी पाठ्यपुस्तक में साथ के साथ काम करते रहना। अब हम लोग अगली का वर्कशीट देखते हैं। यहाँ पे क्या करना है, यहाँ छोटे से लंबा क्रम वाली पंक्ति पर टिक लगाना है। अब यहाँ पर आप देखेंगे सबसे पहला रो देखिए, वो नारियल का पेड़ आपको दिख रहा है। नारियल का पेड़ सबसे छोटा, फिर उससे बड़ा, फिर उससे बड़ा, फिर उससे बड़ा और फिर सबसे बड़ा। तो कौन सा सही उत्तर होगा? समझ में आ गया? देखा, ऐसे ही आप जितनी प्रैक्टिस करेंगे, जितने वर्कशीट करेंगे, उतने अच्छी तरह से आपको समझ में आया। कुछ बच्चों को नहीं समझ में आया, फिर हम लोग बात करते हैं। पहले रो में सबसे छोटा, उससे बड़ा, उससे बड़ा, उससे बड़ा और सबसे बड़ा। दूसरे रो में सबसे बड़ा, उससे छोटा, उससे छोटा, फिर उससे छोटा, फिर उससे छोटा। तीसरे रो में बड़ा, फिर छोटा, फिर बड़ा, फिर छोटा। तो हमारा सही उत्तर कौन सा होगा? सही उत्तर पहला है, बिल्कुल सही। क्योंकि हमें क्या करना है यहाँ पर, छोटे से लंबे के क्रम वाली पंक्ति को टिक करना है। तो जो पहला रो है उसमें नारियल के पेड़ कैसे सजे हुए हैं? छोटे से बड़े के क्रम में। तो हमारा सही उत्तर क्या होगा? पहला रो, जिसमें नारियल छोटे से बड़े के क्रम में लगा हुआ है। तो बच्चों मैं फिर से आपको बोल रही हूँ, आपको क्या करना है, आपको भी आपकी बहुत सारी पेंसिल छोटी बड़ी छोटी बड़ी होंगी ना। अब एक काम करो, ऐसी पेंसिल चार पेंसिल ले लेना। चार पेंसिल में छोटी से बड़े में क्या करेंगे, सबसे पहले छोटी वाली पेंसिल, फिर उससे थोड़ी बड़ी वाली पेंसिल, फिर उससे थोड़ी बड़ी वाली, और सबसे लास्ट में कौन सी पेंसिल रखेंगे, जो सबसे बड़ी होगी। तो छोटे से बड़े के क्रम में जब हमें सजाना होता है तो हम ऐसे ही करते हैं। और जब हमें बड़े से छोटा करना होगा, हम क्या करेंगे, हमने जो छोटी फिर बड़ी फिर बड़ी पेंसिल को सजाया है उसी को उलट देंगे। तो उलट देंगे तो क्या होगा, सबसे बड़ी पेंसिल, उससे छोटी पेंसिल, उससे छोटी पेंसिल और फिर सबसे छोटी पेंसिल। तो ये तो मैंने आपको पेंसिल का उदाहरण दिया। ऐसे कई सारे आपके पास चीज़ें होंगी घर में जिसके साथ आप खेल सकते हैं और उसको क्रम से सजा सकते हैं। किस क्रम से सजाना है? बड़े से छोटा, फिर छोटे से बड़ा, और इसको खेलते रहिए ऐसे ही और इस पे कार्य करते रहिए। चलिए बच्चों, अब अपनी पुस्तक की अगली वर्कशीट निकालिए। आप लोगों ने पुस्तक खोल रखी है ना, चलो जल्दी से निकालो, अपनी अगली वर्कशीट निकालिए। अब यहाँ कुछ अलग तरह की बातें आ रही हैं। यहाँ पर हम देखेंगे कुछ वस्तुएं आपके पास दिखाई गई हैं। इन वस्तुओं में पूछा जा रहा है कि सपाट सतह किसकी है, कितने हैं, कोना कितना है और घुमावदार सतह कितने हैं। तो अब हम इसको देखेंगे कि पहला देखिए, पहला क्या है, पहला क्या होता है, आपके आइसक्रीम का कोन। आपकी आइसक्रीम का कोन कैसा होता है, वैसा ही ये पिक्चर लग रहा है। या फिर आ, आप भूजा खाते हैं कभी, तो भूजे में भी जो वो ठोंगा बना के देता है वो भी ऐसा ही लगता है। तो इसमें बेटा कितने कोने होंगे? एक कोना। बहुत सही कहा। मैं आपको ऐसा ठोंगा बना के दिखाती हूँ। अब हम जैसे भूजा वाला हमारे लिए ठोंगा बनाता है ना, वैसे हम ठोंगा भी बनाएंगे। ये वैसा ही बना हुआ है।
इसमें देखिए आप, इसमें आपको क्या दिख रहा है? कोना कितना दिखा? एक कोना। और घुमावदार सतह कितनी है? एक सतह। और सपाट सतह कितनी होगी? वो भी एक होगी। एक कोना एक जिसको हम घुमा रहे हैं, ये घुमावदार सतह और एक सपाट सतह, तीनों कितने हो गए? तीनों एक एक हैं। तो अब अपनी वर्कशीट में भरते चलो। क्या लिखना आपको? सपाट सतह कितनी है? एक। सपाट सतह, ये वाली सतह जो है ये हमारी फ्लैट सरफेस होती है, सपाट सतह होती है, एक। कोना कितना है? एक। ये कोना कितना है? एक कोना है हमारा। उसी तरीके से घुमावदार सतह कितनी है? एक है, जिसको हमने घुमाया था, ये देखो जिसको हम रोल कर रहे हैं, तो एक घुमावदार सतह। तो हम तीनों में एक एक करेंगे। अब हमारे पास आ रहा है एक गिफ्ट। इस गिफ्ट में अब हमें जोड़ना है कि कितने समान सपाट सतह हैं, कितने कोने हैं और कितने घुमावदार सतह है। तो बच्चों हमारे पास गिफ्ट तो नहीं है, लेकिन ये छोटा सा गिफ्ट है, ठीक है। इस गिफ्ट का शेप भी आपके उस गिफ्ट की तरह है। अब इसमें सपाट सतह कितनी है ये हम गिनेंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः। कितनी सपाट सतह है? फिर से गिनते हैं। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः। तो अब आपको क्या लिखना है? आपको लिखना है सपाट सतह की जगह पे कितना लिखना है? सिक्स, छः लिखना है आपको। ऐसी फिगर आपने कहीं और देखी है? लूडो खेलते हो आप लोग? लूडो तो खेलते हैं। लूडो में जो डाइस होता है, ऐसा ही तो डाइस होता है जिसमें कहीं एक लिखा होता है, कहीं दो लिखा होता है, कहीं तीन डॉट्स बने होते हैं। तो ये उसी तरह से उसी शेप का है। अब इसमें हम कोने देखेंगे कि कोने कितने हैं। गिनते हैं हम लोग, मेरे साथ आप भी गिनो। एक, दो, तीन, चार, फिर पाँच, छः, सात, आठ। कितने कोने हो गए? इसमें आठ कोने हो गए। घुमावदार सतह तो इसमें नहीं है, तो हम घुमावदार सतह की जगह पे कुछ नहीं लिखेंगे। अब अगला आ गया ये कैंडल। कैंडल में अब आप देखोगे कि कैंडल में कैसे होगा, कैंडल में हम कैसे करके देखेंगे। तो कैंडल तो हमारे पास नहीं है, लेकिन हमारे पास ये देखिए कैंडल के शेप में ही है ये। इसमें हम देख रहे हैं घुमावदार सतह कितनी है, एक, और सपाट सतह कितना है, एक इधर से, और इसको अगर हमने इधर किया तो दो। तो सपाट सतह कितने हो जाएंगे इसके, एक, दो। सपाट सतह के जगह पे आप लिखेंगे दो।
घुमावदार सतह कितने, कोना कितना है? इसमें तो हमें कहीं कोई कोना नहीं दिख रहा, दिख रहा है आपको? कोई कोना नहीं है, तो कोना के जगह पे हम नहीं लिखेंगे कुछ भी। और घुमावदार सतह कितनी है? तो घुमावदार सतह कितनी है इसमें? एक है, तो हम यहाँ पर घुमावदार सतह की जगह पर क्या लिख लेंगे? एक लिखेंगे। इसी तरीके से हम आगे देखेंगे बॉल। अब वो बॉल आपको दिख रहा है, बॉल में कितने सपाट सतह है बताओ। अब मैं बॉल नहीं दिखा रही, बॉल आप डेली खेलते हो, अब आप बताओ बॉल में कभी घुमावदार सतह आपको दिखी है या नहीं? घुमावदार सतह तो होती है, बिल्कुल सही है, लेकिन क्या उसमें सपाट सतह है? कोना है? तो कोना और सपाट सतह में जीरो हो जाएगा और घुमावदार सतह में एक हो जाएगा। चलिए अब हम अगली वर्कशीट देखते हैं आपकी पाठ्यपुस्तक की। यहाँ पे देखिए, अभी जो हमने गतिविधि की थी, जो वर्कशीट भरी थी, उसी के आधार पे ये वर्कशीट है। आठ कोने और छह सपाट सतहों वाली वस्तुओं पर टिक लगाएं। अभी आपने गिना था, देखा था ये, इसमें क्या था? आठ सतह था, आठ कोने थे और छह सपाट सतह, आठ कोने और छह सपाट सतह। तो वैसा वहां पे कोई फिगर दिख रहा है आपको? हाँ, लूडो की डाइस, लूडो की डाइस जो है वो उसी तरह से होती है। तो अब आप क्या करेंगे, उसको उसको आप टिक करेंगे। दूसरे पिक्चर में हम देखें, दूसरे पिक्चर में एक कैंडल बना हुआ है, एक आइसक्रीम का कोन बना हुआ है और क्या है, और एक किताब बनी हुई है। तो किताब में क्या होगा? किताब में जैसे यहाँ पर हम देख रहे हैं छः सतह होती है और आठ कोने, वैसे ही किताब में भी आठ कोने होते हैं और छः सतह होती है। तो वहाँ पर हमारा सही उत्तर क्या होगा? वो पुस्तक जो वहाँ बनी हुई है। तो आप किताब को फिर टिक कर देंगे। अब हम देखें नीचे, उन वस्तुओं में टिक लगाइए जिसमें कोई कोना नहीं है। तो कौन कौन सी वस्तुएं होंगी? माचिस का बॉक्स दिख रहा है, उसमें कोना है, लेकिन उसके अलावा जो दो अलग फिगर दिख रहे हैं, वो बॉल और वो पेन का ढक्कन, उसमें कोना नहीं दिख रहा। तो हम क्या करेंगे, दोनों को टिक कर देंगे। ठीक है, माचिस को टिक नहीं करना है, वहाँ क्रॉस रहेगा। और बॉल में और पेन के ढक्कन में आपको क्या करना है, टिक कर देना है। इसी तरीके से हम नीचे देखेंगे, सिक्का बना हुआ है, दो रुपये का सिक्का, टॉफ़ी ले सकते हैं हम दो रुपये के सिक्के से। चूड़ी बनी हुई है और डस्टर बना हुआ है। तो चूड़ी में और पैसे में तो कोई कोना नहीं होता, इसलिए हम उसे टिक करेंगे, लेकिन डस्टर में कोना होता है तो उसे हम टिक नहीं करेंगे। तो देखा बच्चों, आज हमने कितनी सारी वर्कशीट कर ली। कक्षा एक की आपकी पहली, पहले अध्याय की हमने बहुत सारी वर्कशीट कर ली। अब इसी आधार पे आपको क्या करना है, ऐसे ही और भी वर्कशीट आपकी किताब में है उसको करना है। हम साथ के साथ उसको करते भी रहेंगे। आप तब तक इसी तरीके से आपके पास जो चीज़ें हैं उनको क्रम में सजाइए और खेलिए, खुश रहिए, हंसते रहिए। अगली कक्षा में हम और वर्कशीट पे काम करेंगे। तब तक के लिए खूब मुस्कुराइए, खूब खेलिए। नमस्कार।